Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं fashion, beauty, lifestyle, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन topic पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का वीडियो विशेष रिक्वेस्टेड है, बहुत ही प्यारे सब्सक्राइबर हैं, बहुत लंबे टाइम से, मतलब आज उनको रिक्वेस्ट करते करते पाँच से छः महीने होने जा रहे हैं कि दीदी साईं बाबा पूजा व्रत की विधि बता दीजिए प्लीज़, कैसे करते हैं, किन नियमों का ध्यान रखा जाता है, ये सब बता दें प्लीज़, हो सके तो ये ज़रूर से बताएं। तो चलिए मैं आप आज आपको साईं बाबा व्रत की जो है विधि बता देती हूँ। तो आपको जो है साईं बाबा का व्रत जो है करना होता है गुरुवार के दिन, और जैसे कि साईं बाबा का स्वयं कहना है कि सबका मालिक एक है, तो यही चीज़ें आपको ध्यान में रखते हुए जो है वो पूजा पाठ अपनी शुरू करनी है। बृहस्पतिवार के दिन कोशिश करके जल्दी उठ जाएं, स्नान ध्यान कर लें, जो नित्य क्रिया है उससे निर्वृत होकर मंदिर में आ जाएं। एक चौकी पर या मंदिर में आपके साईं बाबा बैठे हैं वहीं पर आप जो है साईं बाबा को जल से स्नान करा दें। अगर वैसे कोई विग्रह है तो जल के छींटे लगा दें, पीले रंग के पुष्प की सहायता से छींटे लगा के स्नान करा दें। फोटो है तो फोटो पे छींटे लगा के स्नान करा के कपड़े से पोंछ दें। बाबा को पीले रंग का चंदन अति प्रिय होता है, पीले रंग का ही चंदन उन्हें लगाया जाता है, तो आप पीले रंग का चंदन लगाएं। पीले पुष्प की माला अर्पित करें। बाबा को पीले रंग का कपड़ा भी उड़ा सकते हैं आप, साईं बाबा के कपड़े बाजार में बने हुए मिलते हैं, आप वो ले सकते हैं। पीले रंग का कपड़ा पहनाएं और अपने व्रत का संकल्प करें कि आप कितने गुरुवार का व्रत रहेंगे, ग्यारह, नौ या इक्कीस, जितने भी आपको रहना है आप अपनी श्रद्धा के अनुसार देख सकते हैं। उसके बाद बाबा को पीले रंग के फलों का भोग लगाएं अवश्य, जैसे पीले रंग के संतरे हो गए, आम हो गए, या आप पीले रंग की मिठाई का भी भोग जो है प्रभु को लगा सकते हैं। साईं बाबा की आरती करें, उनकी कथा भी आती है, कथा पढ़ें। आप चाहें तो एक छोटे से कलश की स्थापना पहले गुरुवार में अवश्य करें, अंतिम में भी कर सकते हैं, पहले में भी कर सकते हैं। उसके बाद आप जो है बाबा को भी जो है पीले रंग की चने की दाल और गुड़ का भोग बहुत प्रिय होता है, तो आप चाहें तो चने की दाल भिगो दें अगले दिन, एक दिन पहले आप भिगो दें और गुरुवार को बाबा को उसका भोग लगाएं। खिचड़ी बनाएं और गरीबों में खिचड़ी का दान उस दिन अवश्य करें। अगर आप बाबा की भक्ति पूजा कर रहे हैं तो याद रखें कि गरीबों को ना सही, अगर हम नहीं हो पाता तो एक व्यक्ति जो कि खाली पेट हो उसको भोजन अवश्य कराएं। कोशिश करें कि पीले रंग की खिचड़ी बनाएं आप दाल चावल की और गरीबों में अर्पित करें। स्वयं भी प्याज लहसुन का प्रयोग गुरुवार को ना करें, हो सके तो उसे अवॉइड करें। भगवान को शाम को आप जो है वो पीले रंग की साबूदाने की खिचड़ी बना के आप स्वयं ग्रहण कर सकते हैं और साईं बाबा को भी अर्पित कर सकते हैं। सुबह में भी उनकी आरती करें, शाम को भी उनकी आरती करें, साथ ही साथ आप कथा भी सुन सकते हैं।
मतलब जितनी सेवा भक्ति भाव से आपसे हो सकती है आप उतनी करें। कलश की स्थापना में जैसे हम सामान्य कलश स्थापना करते हैं वैसे ही हम बाबा की कलश स्थापना करेंगे। अगले दिन गुरुवार जब निकल जाएगा तो शुक्रवार की सुबह हम उस कलश को उठाएंगे, उसका जल जो है वो घर में छिड़क देंगे और जो है गमले में भी पानी डाल सकते हैं। आप चाहें तो स्वयं भी थोड़ा थोड़ा पानी सब लोग पी सकते हैं, क्योंकि कहते हैं पूजा में इस्तेमाल हुई हर चीज़ में प्रभु का आशीर्वाद होता है, तो आशीर्वाद रूपी आप उसे ग्रहण कर सकते हैं। और इस तरीके से आप अपने साईं बाबा के व्रत की जो भी आपके संकल्प हैं ग्यारह दिन के, ग्यारह गुरुवार के, इक्कीस गुरुवार के, तो आप उन्हें पूरा कर सकते हैं। एक स्थिति अगर फीमेल है, अगर ऐसे में पीरियड आ जाता है तो फिर आप गुरुवार का व्रत नहीं छोड़ेंगे, आप व्रत रहेंगे, बस पूजा नहीं करेंगे। पूजा आपके घर में मम्मी, सास या बहू या पति जो भी है वो पूजा कर देंगे बाबा की। पूजा करने के बाद आप चाहें तो जो है बस दूर से उन्हें प्रणाम करके, दूर से उनकी आरती वगैरह गा के उनकी कथा दूर से ही आप फ़ोन में जो है वो डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। ये है पीरियड की स्थिति। अगर आप घर से बाहर हैं और गुरुवार आ जाता है तब भी आपको व्रत अपना नहीं छोड़ना है, व्रत करना है। आप अपने साईं बाबा की फ़ोटो मोबाइल में खींच लीजिए, जहाँ भी हैं वहाँ से उनके दर्शन करिए और प्रभु को बताइए कि प्रभु आज तो हम घर पर ही नहीं हैं, लेकिन हम यहाँ ही जहाँ हैं वहीं से कोशिश करेंगे कि किसी गरीब व्यक्ति को, एक व्यक्ति को भोजन ज़रूर करवा दें, ताकि हम आपके बताए हुए निर्देशनों का पालन कर सकें और आपका आशीर्वाद प्राप्त कर सकें। तो ये थी इनके व्रत की संपूर्ण विधि। उद्यापन का वीडियो अलग से बनेगा तो वो मैं अलग बना दूंगी। आशा करती हूँ ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप मुझे इंस्टाग्राम पे ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो मैं मिलती हूँ विद न्यू वीडियो, तब तक के लिए जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye bye friends, bye bye.